Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Recent Advances of DRT part second. जैसा कि आपको पता है, रिसेंट एडवांसेस में हमने टॉपिक स्टार्ट किया था अल्ट्रासोनोग्राफी यूएसजी। आज इसी टॉपिक को आगे कंटिन्यू करते हुए हम आज का लेक्चर डिस्कस करेंगे। बट आगे का लेक्चर डिस्कस करने से पहले जो पीछे हमने पढ़ा था उसका एक शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं। पीछे के लेक्चर्स की बात ना करते हुए हम केवल लास्ट लेक्चर की बात करेंगे, ठीक है। तो लास्ट लेक्चर में हमारा टॉपिक चल रहा था इसके अंदर ट्रांसड्यूसर। ट्रांसड्यूसर का दूसरा नाम था प्रोब। ट्रांसड्यूसर के बारे में हमने डिटेल के अंदर अच्छे से पढ़ा था, इसके कंपोनेंट्स के बारे में डिस्कस किया था, हर कंपोनेंट्स के बारे में भी डिटेल के अंदर डिस्कस किया था। तो उसका एक शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि जो अपना आज का टॉपिक है वो ट्रांसड्यूसर से ही रिलेटेड है। तो ऑब्वियस ही बात है, आगे के टॉपिक को समझने के लिए एक बार हमें पीछे के टॉपिक का शॉर्ट रिवीजन कर लेना चाहिए। लास्ट लेक्चर में हमने ट्रांसड्यूसर के बारे में पढ़ा था। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि ट्रांसड्यूसर होता क्या है। ट्रांसड्यूसर एक ऐसी डिवाइस है जो अल्ट्रासोनोग्राफी के अंदर अल्ट्रासाउंड के प्रोडक्शन यानी ट्रांसमिशन, ठीक है, अल्ट्रासाउंड के प्रोडक्शन के लिए काम आती है और अल्ट्रासाउंड के डिटेक्शन के लिए काम आती है। ऑब्वियस सी बात है कि अल्ट्रासोनोग्राफी का ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है जो किस में काम आता है, आपका डायग्नोसिस के अंदर काम आता है। इसके कई कंपोनेंट्स के बारे में हमने अच्छे से डिस्कस किया था, ठीक है। इसके प्रिंसिपल्स के बारे में भी हमने डिस्कस किया था। ट्रांसड्यूसर के प्रिंसिपल की बात करें तो ट्रांसड्यूसर जो है वो पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे वर्क करता है। अब ये पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, इसके बारे में लास्ट दो क्लासेस के अंदर हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, फिर भी एक बार बता देता हूँ। पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स यूज किए जाते हैं। अब इन क्रिस्टल्स की एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है, वो क्या होती है कि ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को किस में कन्वर्ट करते हैं, प्रेशर वेव्स के अंदर, और प्रेशर वेव्स को वापस से इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के अंदर। तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो भी क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी को प्रेशर वेव्स में कन्वर्ट करेगा और प्रेशर वेव्स को इलेक्ट्रिसिटी के अंदर। सेम बात करते हैं अपन ट्रांसड्यूसर की, तो ट्रांसड्यूसर आपका क्या कर रहा है, दो काम कर रहा है। एक अल्ट्रासाउंड का प्रोडक्शन, प्रोडक्शन के वक्त वो क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को प्रेशर वेव्स के अंदर कन्वर्ट करता है, और दूसरा काम क्या कर रहा है वो, detection of the ultrasound beam. Detection के वक्त वो क्या करता है, अल्ट्रासाउंड यानी प्रेशर वेव्स को दोबारा से किस में कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के अंदर या फिर इलेक्ट्रिसिटी के अंदर, ठीक है।
जैसा कि हम लास्ट लेक्चर की बात करें तो उसमें हमने स्टडी किए थे components of the transducer. That means कि ट्रांसड्यूसर के अंदर कितने कंपोनेंट्स होते हैं, कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। तो उनकी एक लिस्ट थी जिसके अंदर सात कंपोनेंट थे: matching layer, piezo electric crystals, backing block, damping block, electrodes, acoustic absorber, transducer housing, coaxial cable. इन सब कंपोनेंट्स के बारे में एक बार थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी अपन डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट आपका कंपोनेंट है यहाँ पे matching layer. Matching layer transducer की आउटर मोस्ट लेयर होती है और इसका मेन फंक्शन क्या होता है, पेशेंट की बॉडी और ट्रांसड्यूसर that means probe, उन दोनों के बीच में अच्छा कॉन्टैक्ट बनाना। और अगर अच्छा कॉन्टैक्ट बनाती है ये लेयर तो फिर क्या करेगी ये, अल्ट्रासाउंड के ट्रांसमिशन की एफिशिएंसी को इंक्रीज करती है। That means कि अल्ट्रासाउंड बीम जो थी उसकी संचारण दक्षता को बढ़ाती है। दूसरा अपना है पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स, इनके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि इसके बारे में हम पहले भी बहुत ज़्यादा डिस्कस कर चुके हैं। अब अपन बात करते हैं थर्ड, बैकिंग ब्लॉक या फिर डैम्पिंग ब्लॉक की। बैकिंग ब्लॉक जस्ट आपकी जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स की जो लेयर होती है उसके पीछे की तरफ पाया जाता है। इसका मेन फंक्शन क्या होता है, जो अनडिजायर्ड अल्ट्रासाउंड बीम होती है या फिर जो रिफ्लेक्टेड अल्ट्रासाउंड बीम होती है उन सबको एब्जॉर्ब करना। ऑब्वियसली बात है कि एब्जॉर्प्शन कहाँ पे होता है, जो कौन सा मटेरियल करता है, जो अटेन्यूएटिंग होता है, यानी जहाँ पे अटेन्यूएशन अच्छा हो सके। तो ऑब्वियस सी बात है कि बैकिंग ब्लॉक या फिर डैम्पिंग ब्लॉक आपका किसका बना होता है, अटेन्यूएटिंग मटेरियल का, फॉर एग्जांपल टंगस्टन या फिर रबर मटेरियल, ठीक है। फोर्थ अपन बात करते हैं इलेक्ट्रोड्स की। जैसा कि आपने पढ़ा कि ट्रांसड्यूसर के अंदर एक कंपोनेंट होते हैं पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल या फिर layer of the piezo electric crystals. अब पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स क्या कर रहे हैं, अल्ट्रासाउंड बीम का प्रोडक्शन भी कर रहे हैं, डिटेक्शन भी कर रहे हैं। अब ये जा रहे जो सिग्नल्स है इनका ट्रांसमिशन कौन करेगा, इलेक्ट्रोड्स करेंगे। यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड्स होती हैं, एक गोल्ड की बनी हुई होती है और एक सिल्वर की बनी होती है। गोल्ड और सिल्वर यहाँ पे हमने क्यों काम में लिया, क्योंकि इनकी कंडक्टिविटी अच्छी होती है, यहाँ पे लॉस बहुत ही कम होगा, ठीक है। अब इन इलेक्ट्रोड्स का वर्क क्या होता है, पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स तक क्या का पहुंचाना, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को पहुंचाना। कब, जब आपके अल्ट्रासाउंड प्रोडक्ट हो रहे हैं, यानी अल्ट्रासाउंड का प्रोडक्शन हो रहा हो। दूसरा, जब आपका अल्ट्रासाउंड का डिटेक्शन किया जाता है उस वक्त उन्हीं सिग्नल्स को वापस कंप्यूटर तक पहुंचाना, ये सारा काम किसका होता है, इलेक्ट्रोड्स का होता है, ठीक है। अब अपन बात करें फिफ्थ कंपोनेंट की, तो फिफ्थ कंपोनेंट अपना है अकोस्टिक एब्जॉर्बर। ये भी एक अटेन्यूएटिंग मटेरियल का बना होता है और जो अनडिजायर्ड या फिर अनवांटेड अल्ट्रासाउंड बीम होती है उसको एब्जॉर्ब करने का इसका काम होता है। सिक्स्थ कंपोनेंट की बात करते हैं अपन ट्रांसड्यूसर हाउसिंग। हाउसिंग से अपन क्या समझते हैं कि कोई भी अगर कंपोनेंट है तो उसकी हाउसिंग का वर्क क्या होता है कि उस कंपोनेंट को किससे, फिजिकल डैमेज से बचा के रखना।
That means housing क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। तो यहाँ पे भी ट्रांसड्यूसर हाउसिंग का काम क्या होगा, ट्रांसड्यूसर को प्रोटेक्ट करना। और एक और दूसरा काम क्या होता है, ये इलेक्ट्रिक शॉक से अपने जो वर्कर होता है रेडियोग्राफिक प्रोफेशनल उसको बचाता है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर इलेक्ट्रिक शॉक से प्रिवेंट करता है तो इसके ऊपर मटेरियल कौन सा काम में लिया जाएगा, इंसुलेटिंग मटेरियल, जो क्या कर सके, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स का कंडक्शन नहीं कर सकता हो। अब अपन लास्ट कंपोनेंट की बात करते हैं, कोएक्सियल केबल। कोएक्सियल केबल का वर्क क्या होता है, आपके ट्रांसड्यूसर और कंप्यूटर दोनों के बीच में जो सिग्नल्स का जो लेन देन हो रहा है, जो आदान प्रदान हो रहा है, वो सारा किसके थ्रू होता है आपका, कोएक्सियल केबल के वक्त, यानी अल्ट्रासाउंड के प्रोडक्शन के वक्त इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को ट्रांसड्यूसर तक पहुंचाना और फिर डिटेक्शन के वक्त वापस से इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को कहाँ तक पहुंचाना, कंप्यूटर तक पहुंचाना, ताकि कंप्यूटर उस बॉडी ऑर्गन की इमेज को डायग्नोस करके आपको दे सके। ठीक है, ये सब सारे क्या थे, पीछे के लेक्चर के टॉपिक थे, या फिर अपन बात करें कि कंपोनेंट्स थे ट्रांसड्यूसर के जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। अब अपन बात करते हैं, आज का टॉपिक अपना है टाइप्स ऑफ द ट्रांसड्यूसर. ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टाइप्स ऑफ ट्रांसड्यूसर के बारे में हमने पहले थोड़ा सा डिस्कस किया था कि ट्रांसड्यूसर कई टाइप्स के होते हैं, वो भी कहाँ पे, जब ट्रांसड्यूसर अपन पढ़ रहे थे तो अपन ने डायग्राम में देखा था कि अलग-अलग स्ट्रक्चर के अलग-अलग शेप्स के वहाँ पे ट्रांसड्यूसर्स रखे हुए थे। तब हमने डिस्कस किया था कि ट्रांसड्यूसर बॉडी ऑर्गन डायग्नोसिस या फिर इनकी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग अलग-अलग भागों में डिवाइड किए गए हैं। तो आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ द ट्रांसड्यूसर. ठीक है, transducer made up of various piezo electric crystal elements. That means कि जो आपके ट्रांसड्यूसर बनते हैं उनके अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल तो यूज किए जाते हैं, लेकिन वो भी क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। That means साफ-साफ पता चल रहा है यहाँ पे अपने को कि पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स के बेस पे भी इन्हें डिवाइड किया जाता है। तो अपने पास दो बेसिस हो गए, एक तो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल, दूसरा बॉडी पार्ट का डायग्नोसिस, यानी दो बेसिस पर ट्रांसड्यूसर को अलग-अलग पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया जाता है। These large number of piezoelectric crystals arranged in a specific order. ये जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स हैं जो लार्ज नंबर यानी ज़्यादा अमाउंट में, इनको एक स्पेसिफिक ऑर्डर के अंदर अरेंज किया जाता है और उसी ऑर्डर के अकॉर्डिंग फिर हम ट्रांसड्यूसर को अलग-अलग टाइप्स के अंदर डिवाइड करते हैं। Various types of ultrasound transducer with different type of piezoelectric crystal arrangement have different type of field of view and scanning frequency. इसका मतलब क्या हुआ कि आपके जो अल्ट्रासाउंड के जो ट्रांसड्यूसर हैं वो अपन ने बात की कि पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स के बेस पे अलग-अलग हमने डिवाइड कर दिए। ठीक है, अब जैसे उनके अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग हमने उनको डिवाइड कर दिया तो अब क्या होता है कि उनका जो फील्ड ऑफ व्यू यानी कि वो कितने फील्ड में अपनी अल्ट्रासाउंड की रेडिएशंस को प्रोवाइड करेंगे वो भी उनका अलग-अलग होगा सबका। दूसरा स्कैनिंग फ्रीक्वेंसी यानी कि उनकी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो भी क्या होगी, अलग-अलग होगी। तो that means कि आप पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स के अरेंजमेंट को चेंज कर रहे हो बट उससे ट्रांसड्यूसर की जो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं वो चेंज हो सकती हैं।
फील्ड ऑफ व्यू भी वहाँ पे चेंज होता है, सेक्टर फ्रीक्वेंसी भी चेंज होती है, और इसी के अकॉर्डिंग जो बॉडी के डायग्नोसिस की आप बात कर रहे हो वो भी वहाँ पे चेंज होती है, क्योंकि अलग-अलग बॉडी को अपने को क्या चाहिए, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की अल्ट्रासाउंड बीम चाहिए। उसी के अकॉर्डिंग हम अलग-अलग टाइप्स के ट्रांसड्यूसर वहाँ पे यूज़ करते हैं। According to the arrangement of piezoelectric crystals and clinical application, transducer can be divided into following types. That means कि पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स के अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग या फिर उनका क्लिनिकल एप्लीकेशन यानी कि कौन-कौन से बॉडी पार्ट के अकॉर्डिंग कौन-कौन से ट्रांसड्यूसर हम काम में लेंगे, इसके अकॉर्डिंग हमने ट्रांसड्यूसर को निम्नलिखित भागों में डिवाइड किया है। ट्रांसड्यूसर एरे यानी कि जो ट्रांसड्यूसर के आपके प्रोब्स के अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल का अरेंजमेंट होता है उसको एरे के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे हमने नाम रखा है यहाँ पे ट्रांसड्यूसर एरे। अब अपन बात करते हैं अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग। तो अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्रांसड्यूसर एरे तीन भागों में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट आपका है लीनियर एरे, सेकंड आपका है फेज्ड एरे और थर्ड आपका है एनुलर एरे। तो इन सब के बारे में अच्छे से आज हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट अपन बात करते हैं लीनियर एरे की। तो लीनियर एरे में दो प्रकार के आते हैं, एक रेक्टिलीनियर प्रोब और दूसरा कर्विलीनियर प्रोब। फेज्ड एरे की बात करें तो फेज्ड एरे के अंदर फर्स्ट आता है echocardiography, that means two D echo. B आता है intravascular blood vessels, pencil beam probes. C आता है यहाँ पे एंडोकैविटरी प्रोब्स। अब एंडोकैविटरी प्रोब्स है वो भी अलग-अलग बॉडी ऑर्गन के अकॉर्डिंग अलग-अलग डिवाइड किए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका फर्स्ट है यहाँ पे ट्रांस इसोफेजियल प्रोब्स, जो किसके काम में आते हैं, हार्ट की स्कैनिंग करने के अंदर काम आते हैं। दूसरा है एंडोरेक्टल प्रोब्स, जो किसके काम आते हैं, प्रोस्टेट के स्कैनिंग के वक्त काम आते हैं। और तीसरा है यहाँ पे एंडोवेजाइनल प्रोब्स, जो पेल्विक की स्कैनिंग के वक्त काम आते हैं। इन सभी ट्रांसड्यूसर के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। Now we will discuss about the first array of the transducer which is known as linear array. Linear array नाम से समझ में आ रहा है, लीनियर that means कि यहाँ पे एक सीक्वेंस एक लाइन की बात की जा रही है। अब किसकी की जा रही है वो हम अभी आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। If the arrangement of piezoelectric crystals in a transducer in a linear order, then this type of arrangement and transducer will considered as linear array or linear transducer. That means कि यानी किसी भी ट्रांसड्यूसर के अंदर जो आपके पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स है, अगर उनका अरेंजमेंट लीनियर है, यानी कि उनका जो अरेंजमेंट है वो एक सीक्वेंस के अंदर है, एक लाइन के अंदर है, तो उस टाइप के अरेंजमेंट को हम कौन सा अरेंजमेंट बोलेंगे, लीनियर एरे। और उस टाइप के ट्रांसड्यूसर को हम बोलेंगे लीनियर ट्रांसड्यूसर। आया समझ में? That means कि जहाँ पे पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स आपके एक लाइन के अंदर या फिर एक सीक्वेंस के अंदर अरेंज होते हैं या फिर एक स्पेसिफिक ऑर्डर के अंदर अरेंज होते हैं और वो ऑर्डर आपका यहाँ पे है लीनियर, तो उस टाइप के ट्रांसड्यूसर को तो बोला जाएगा लीनियर ट्रांसड्यूसर और उस टाइप के अरेंजमेंट को हम बोलेंगे linear array. These transducer contain various piezoelectric element which energized by the electrical signals current. Obviously बात है कि यहाँ पे जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स होंगे वो बहुत सारे होंगे, ज़्यादा होंगे, अलग-अलग होंगे and energized by the electrical signals, जिनको इलेक्ट्रिकल सिग्नल यानी इलेक्ट्रिसिटी से एनर्जाइज्ड किया जाता है और जब हमको इलेक्ट्रिसिटी से उसको एनर्जाइज्ड करेंगे तो वो क्या करते हैं, प्रेशर वेव्स को ट्रांसमिट करते हैं या फिर प्रेशर वेव्स का प्रोडक्शन करते हैं। The typical frequency of these transducer is 5 to 10 megahertz. That means कि आपके लीनियर एरे अरेंजमेंट के जो भी ट्रांसड्यूसर होंगे या फिर जो लीनियर ट्रांसड्यूसर होगा उनकी फ्रीक्वेंसी की रेंज कितनी होगी, 5 से 10 मेगा हर्ट्ज। अब किसकी फ्रीक्वेंसी की बात की जा रही है यहाँ पे, ऑब्वियस सी बात है अल्ट्रासाउंड का प्रोडक्शन कर रहे हैं यहाँ पे हम, तो अल्ट्रासाउंड की फ्रीक्वेंसी की बात की जा रही है और वो कितनी होती है, 5 से 10 mega hertz. Each element provide a scale line and FOV is rectangle और पैरेललोग्राम। That means कि आपका जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स का हर जो एलिमेंट है, ईच जो एलिमेंट है, प्रत्येक जो क्रिस्टल है वो क्या करता है, स्केल लाइन प्रोवाइड कराता है, मतलब एक लाइन बीम प्रोवाइड कराता है। और बाकी अगर अपन बात करें यहाँ पे कि जो सारे क्रिस्टल्स है, सारे पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स मिलके जो आपको फील्ड ऑफ व्यू देंगे, फील्ड ऑफ व्यू को आप समझ सकते हो जैसे कि कितने फील्ड के अंदर अल्ट्रासाउंड बीम ट्रांसमिट हो रही है। तो यहाँ पे जो लीनियर एरे है या फिर लीनियर ट्रांसड्यूसर है उसके अंदर जो एफ ओ वी होता है, यहाँ पे आपका फील्ड ऑफ व्यू होता है, वो कैसा होता है, या तो रेक्टेंगुलर होगा या फिर पैरेललोग्राम होगा। ठीक है, ऑब्वियसली बात है लीनियर अरेंजमेंट है तो लीनियर के अंदर या तो रेक्टेंगल स्ट्रक्चर हो सकती है या फिर यहाँ पे कैसी हो सकती है, पैरेललोग्राम। ठीक है, समझ में आया। लीनियर एरे सिंपल सा है कि वो ट्रांसड्यूसर या फिर ऐसे ट्रांसड्यूसर जिनके अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स का अरेंजमेंट एक लाइन के अंदर या फिर एक लीनियर ऑर्डर के अंदर अरेंज होता है, उन ट्रांसड्यूसर को हम लीनियर एरे बोलते हैं या फिर लीनियर ट्रांसड्यूसर बोलते हैं। इनकी टिपिकल फ्रीक्वेंसी होती है 5 से 10 मेगाहर्ट्ज़ और इनका जो एफ ओ वी है वो कैसा होता है, या तो रेक्टेंगुलर होता है या फिर पैरेललोग्राम होता है। अब जैसा कि हमने जहाँ पे टाइप्स ऑफ ट्रांसड्यूसर लिखे थे वहाँ पे लिखा था कि लीनियर एरे भी दो प्रकार के होते हैं, एक रेक्टिलीनियर और एक कर्विलीनियर। तो अब हम बात करते हैं रेक्टिलीनियर की और कर्विलीनियर की। ठीक है, जैसा कि आपको यहाँ पे भी नाम से समझ में आ रहा है, रेक्टिलीनियर का मतलब यहाँ पे कौन सा वर्ड इंपॉर्टेंट है, रेक्टेंगल और कर्वीलीनियर के अंदर कर्व्ड। तो जो रेक्टिलीनियर जो प्रोब्स होंगी वहाँ पे क्या होगा, आपका फील्ड ऑफ व्यू कैसा होगा, रेक्टेंगुलर होगा, और इनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो भी कैसी होती है, रेक्टेंगुलर टाइप के अंदर होती है। दूसरा हमने बात की कर्वीलीनियर। कर्वीलीनियर का मतलब यहाँ पे आपका फील्ड ऑफ व्यू पैरेललोग्राम का होगा और इनकी जो स्ट्रक्चर्स होगी वो कर्व्ड होगी, जैसा कि हम आगे के कुछ डायग्राम्स में भी अच्छे से देख के समझ सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं रेक्टिलीनियर प्रोब्स की या फिर रेक्टिलीनियर ट्रांसड्यूसर की। तो जो रेक्टिलीनियर प्रोब्स होते हैं इनकी फ्रीक्वेंसी कर्वीलीनियर से ज़्यादा होती है। अब आप डायग्राम में भी देख सकते हो कि आपका जो रेक्टिलीनियर प्रोब है वो किस प्रकार का होता है। इसके आगे की स्ट्रक्चर देख के आप इसको पहचान सकते हो कि ये आपका रेक्टिलीनियर प्रोब है। यहाँ पे रेक्टेंगल टाइप में इसकी आगे की स्ट्रक्चर बनी हुई है। अगर इसके फील्ड ऑफ व्यू की बात करोगे तो वो भी कैसा आएगा, रेक्टेंगुलर टाइप में आएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं कर्वीलीनियर की, कर्वीलीनियर प्रोब्स। अब कर्वीलीनियर प्रोब्स में आप जैसा कि इमेज में देख रहे हो, इनकी जो आगे की जो स्ट्रक्चर है वो कैसी है, कर्व्ड है, और इनका जो एफ ओ वी आएगा वो कैसा आएगा, रेक्टिलीनियर से अलग आएगा। इनकी बात कर लेते हैं कि कर्वीलीनियर में अब क्या होता है। These linear probes are also available in curved surface. जैसे कि हमने बात की कि लीनियर प्रोब्स के टाइप है, तो लीनियर प्रोब्स दो अलग अलग स्ट्रक्चर में पाए गए अपने, एक जिनकी स्ट्रक्चर प्लेन है रेक्टेंगुलर टाइप में, और एक जिनकी सरफेस की बात करें हम वो कैसी है, कर्व्ड है। तो जिसकी सरफेस कर्व्ड होती है उसको हम बोलते हैं curvilinear probes. Curvilinear probes और सेक्टर स्कैनिंग, या फिर इन प्रोब्स से जो स्कैनिंग की जाती है उसको क्या नाम दिया जाता है, सेक्टर स्कैनिंग नाम दिया जाता है। Curvilinear probes have low frequency than rectilinear. जैसा कि हमने रेक्टिलीनियर में भी बात किया था कि रेक्टिलीनियर की फ्रीक्वेंसी कर्वीलीनियर से ज़्यादा होती है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हमने लिखा है कर्वीलीनियर की फ्रीक्वेंसी रेक्टिलीनियर से कम होती है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लिनिकल एप्लीकेशंस की। किनकी, लीनियर प्रोब्स की बात करेंगे कि जो लीनियर प्रोब्स हैं वो कौन-कौन से एप्लीकेशंस के अंदर काम आते हैं। फर्स्ट अपन बात करते हैं गायनेकोलॉजी। गायनेकोलॉजी डिपार्टमेंट वो होता है जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के डायग्नोसिस, डिजीज कंडीशन और ट्रीटमेंट से डील करता है। ठीक है, जैसा कि हमने स्पेशल रेडियोग्राफी में भी पढ़ा था एचएसजी के बारे में, तो वहाँ पे भी अपने गायनेकोलॉजी डिपार्टमेंट के थोड़ा सा जिक्र हमने किया था। दूसरा होता है एब्डोमेन स्कैनिंग। एब्डोमेन की स्कैनिंग के वक्त भी लीनियर प्रोब्स काम आते हैं। Thyroid, US guided biopsy. US guided biopsy से क्या समझते हो? फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करते हैं कि बायोप्सी क्या होती है। बायोप्सी कोई भी टिश्यू सैंपल, ठीक है, टिश्यू का सैंपल लेके उसका लैब के अंदर क्या करना, एग्जामिनेशन करना। That means tissue का सैंपल लेके उसका एग्जामिनेशन क्या करना है, क्या कहलाता है, बायोप्सी कहलाता है। अब अपन बात करते हैं यूएस गाइडेड बायोप्सी। यहाँ पे क्या होगा, जब आप किसी भी टिश्यू का सैंपल लेते हो तो वो किसकी हेल्प से ले रहे हो, यहाँ पे, यहाँ पे अल्ट्रासाउंड यानी कि अल्ट्रासोनोग्राफी प्रोसीजर के सहायता से। तो वहाँ पे भी आप कौन सा काम में ले सकते हो, लीनियर प्रोब्स काम में ले सकते हैं एटसेट्रा, और भी बहुत सारे, ठीक है, क्लिनिकल एप्लीकेशन हैं इसके। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे, जैसे कि आप डायग्राम में देख रहे हो फील्ड ऑफ व्यू, दो प्रोब्स के फील्ड ऑफ व्यू हमने यहाँ पे दिखाए हैं। फर्स्ट है रेक्टिलीनियर, सेकंड है यहाँ पे कर्विलीनियर। जैसा कि हमने लीनियर प्रोब्स के अंदर लास्ट लाइन में बात की थी कि इनके ऊपर से जो आपकी जो ट्रांसमिट होती है अल्ट्रासाउंड वो कैसी होती है, स्केल लाइन होती है। तो जैसा कि आप इनमें देख रहे हो जो हर एक लाइन है वो कैसी है, स्केल लाइन है, इसीलिए वहाँ पे अपन ने बात किया था स्केल लाइन की, ठीक है। दूसरा इनके फील्ड ऑफ व्यू की बात करें तो एक का रेक्टेंगुलर टाइप में भी है और एक का थोड़ा पैरेललोग्राम के टाइप में भी है। ये दोनों अलग-अलग टाइप के फील्ड ऑफ व्यू हैं, एक रेक्टिलीनियर प्रोब है और दूसरा कर्विलीनियर प्रोब है। अच्छे से इनको आप देख के समझ सकते हो। जैसा कि एक और डायग्राम अपने पास है जिसके अंदर हमने अलग से अच्छे से समझाया है। कर्विलीनियर जो प्रोब्स है उनकी सरफेस कर्व्ड होती है और किस तरीके से अल्ट्रासाउंड बीम उनसे ट्रांसमिट होती है, और जहाँ पे उनके ट्रांसमिट हुए उनका फील्ड ऑफ व्यू आप देख सकते हो पैरेललोग्राम टाइप में है। और यहाँ पे जो दूसरा है कौन सा, रेक्टिलीनियर, रेक्टिलीनियर के अंदर आपका जो फील्ड ऑफ व्यू है वो कैसा है, रेक्टेंगुलर है, ठीक है। अलग-अलग अपन ने बात कर ली रेक्टिलीनियर की और कर्विलीनियर की। ऑब्वियसली बात करें तो आज हमने पढ़ा है लीनियर एरे और लीनियर ट्रांसड्यूसर। एक बार लास्ट के अंदर दोबारा से बता देता हूँ मैं कि लीनियर ट्रांसड्यूसर क्या होता है। लीनियर ट्रांसड्यूसर एक ऐसा ट्रांसड्यूसर है या फिर लीनियर ऐसे ऐसा अरेंजमेंट है पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स का, जहाँ पे पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल एक स्पेसिफिक लाइन और एक स्पेसिफिक सीक्वेंस के अंदर अरेंज किए जाते हैं। This type of transducer is known as linear array और लीनियर ट्रांसड्यूसर। इनके टिपिकल फ्रीक्वेंसी 5 से 10 मेगाहर्ट्ज़ और इनके जो फील्ड ऑफ व्यू है वो रेक्टेंगुलर पाए जाएंगे या फिर आपके पैरेललोग्राम, ठीक है। और ये दो प्रकार के होते हैं, एक रेक्टिलीनियर होता है और एक कर्व्ड होता है। कर्व्ड को हम बोलते हैं कर्विलीनियर, ठीक है। इन सब के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम दूसरे जो टाइप है फेज्ड एरे उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.